देखो ये जो प्रश्न है तीन नंबर का है, मोस्ट इंपॉर्टेंट एग्जाम के दृष्टिकोण से। देखो प्रश्न में क्या लिखा है, ए और सी का मध्यानुपाती बी हो तो सिद्ध कीजिए कि A square plus B square बटे ए बी बराबर ए प्लस सी बटे बी। अब देखो क्या करना है, इसको हमको सिद्ध करना है। तो सबसे पहले याद रखना है ए और सी का मध्यानुपाती बी, तो इसको हम हल कर लेते हैं। तो देखो क्या होता है, ए और सी का मध्यानुपाती बी मतलब हमको बी को कहाँ लिखना है, बीच में लिखना है। मध्य मतलब बीच में, किसके बीच में, ए और सी के बीच में। प्रश्न में बोला है ना, ए और सी का मध्यानुपाती बी मतलब बी को बीच में लिखना है। अब लिख दिए, अब मध्यानुपाती बोला तो इसको अनुपात लगाना है, ऐसे ए अनुपात बी अनुपात सी। तो याद रखना ये बी को क्या करते हैं, जो बीच तीन ठो रहता है ना, तो बीच वाले को दो बार लिखते हैं, ए अनुपात बी फिर लगाना समानुपात बी अनुपात सी। तीन ठो रहेगा तो बीच को कितने बार लिखोगे, दो बार, और क्या लगाओगे, समानुपात। अब अनुपात मतलब होता है बटा, तो ए बटे बी, समानुपात मतलब होता है बराबर, फिर ये हो जाएगा बी बटे सी। तो यहाँ से ये हो गया, अब तिर्यक गुणा होगा ऐसे और ऐसे गुणा, तो ए और सी का ए सी हो जाएगा, बी और बी का गुणा करेंगे तो बी का स्क्वायर हो जाएगा। ठीक, अब देखो यहाँ से, अब यहाँ पर ध्यान देना है, हम लोग बी स्क्वायर के जगह क्या लिख सकते हैं, ए सी। क्लियर हुआ इतना, यहाँ से समझ लेना, ये ए सी के जगह बी स्क्वायर। अब वापस आ जाना इसमें। अब देखो क्या लिखा है, ये लेफ्ट हैंड साइड है, ये क्या है, राइट हैंड साइड, तो इसको लिख लेना एल एच एस बराबर करके इस प्रकार इधर लिख सकते हो, एल एच एस इस प्रकार बराबर क्या लिखा है, A square plus B square बटा ए बी, इस प्रकार लिख लेना A square plus B square बटा ए बी। तो देखना यहाँ पर ए स्क्वायर, ए स्क्वायर को ए स्क्वायर ही लिखना, प्लस बी स्क्वायर, तो बी स्क्वायर के जगह क्या लिख सकते हैं, ए सी, बी स्क्वायर के जगह क्या लिख सकते हैं, ए सी। तो यहाँ पर लिख देना बी स्क्वायर के बदले क्या लिख देना, ए सी बटा ए बी को कुछ नहीं करना। क्लियर हुआ? देखो ए स्क्वायर भी कुछ नहीं किया हूँ, ए बी भी कुछ नहीं किया हूँ, बस बी स्क्वायर के जगह क्या लिखना है, ए सी। अब देखो एक घात दो है तो यहाँ पर एक ठो ए कॉमन निकल जाएगा, एक घात दो को हम ए इंटू ए लिख सकते हैं। ठीक है, देखो ए को दो बार लिख दिया, अब दोनों में कॉमन क्या है, ए, तो ए कॉमन निकल गया, इसमें क्या बचा ए, और इसमें क्या बच गया सी, बटा क्या हो गया ए बी, ए और ए कट गया तो क्या बच गया ए प्लस सी बटे बी। देखो यही हमको उत्तर लाना थे, देखो ए प्लस सी बटे बी, तो इस प्रकार क्या हो गया, ये आ गया। तो यहाँ कितना था, एल एच एस बराबर क्या हो गया, आर एच एस, ये क्या हो गया, प्रूव हो गया। क्लियर हुआ? तो बहुत आसान है, एक साइड को लेना है दूसरा साइड को लाना है, बस यहाँ पर ध्यान देना थोड़ा सा, ये बन जाएगा आसानी से।